Hello everyone, welcome back to Lalita's English classes. English सीखने के लिए आपको इंग्लिश के वर्ड्स की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास में ज़्यादा से ज़्यादा शब्द होंगे, इंग्लिश के वर्ड्स होंगे, तो आप अच्छे से इंग्लिश बोल पाएंगे और कोई बोल रहा है तो समझ पाएंगे, और अगर आप रीड करते हैं तो अच्छे से अंडरस्टैंड भी कर पाएंगे। तो इसी सीरीज़ में आइए सीखें कुछ और इंग्लिश के ऐसे वर्ड्स जो हमारे डे टू डे लाइफ में बहुत ज़्यादा काम आते हैं। तो आज का सबसे पहला वर्ड है बहुत बड़ा। अब बहुत बड़े के लिए आप वर्ड यूज़ कर लेते होंगे वेरी बिग, लेकिन हमें वो नहीं यूज़ करना है। हमें आज का एक नया वर्ड शुरू करना है यूज़ करना, वो है इमेंस। बहुत बड़ा, इमेंस। अगला जो वर्ड है वो है कमी। बहुत बार आपने देखा होगा पानी की कमी हो जाती है या हमारे शरीर में कोई और चीज़ की कमी हो जाती है, तो कमी के लिए जो वर्ड हम यूज़ कर सकते हैं, दो वर्ड मैं आपको बताऊंगी। पहला है scarcity, scarcity and second is deficiency, deficiency. Next जो हमारा आज का वर्ड है वो है जिद्दी। आपने अक्सर देखा होगा बच्चों को वो जिद करते हैं, तो जिद्दी बच्चों को आपने देखा होगा जिद्दी। जिद्दी जो वर्ड है इसके लिए इंग्लिश में वर्ड यूज़ होता है स्टबन, स्टबन। जो हमारा वर्ड है वो है विविधता। अलग अलग प्रकार के, जैसे हमारे देश में विविधता पाई जाती है, अलग अलग प्रकार के लोग हैं, अलग अलग जातियां हैं, तो हम इसे विविधता कहते हैं। इंग्लिश में कहेंगे डाइवर्सिटी, डाइवर्सिटी। अच्छा वर्ड है, आप ज़रूर यूज़ करें। अगला जो हमारा वर्ड है वो है अनोखा। अनोखे को इंग्लिश में कहेंगे यूनिक, यूनिक। नेक्स्ट जो हमारा आज का वर्ड है वो है व्यर्थ या बेकार। इसे इंग्लिश में कहेंगे vain, V A I N, vain. एक वी ए एन होता है जिसमें हम बैठकर कहीं जाते हैं, उसकी बात नहीं हो रही है। दूसरा वर्ड है ये V A I N, vain, व्यर्थ या बेकार। अगला जो हमारा वर्ड है वो है उच्चारण। जैसे हम किसी भी शब्द को बोलते हैं तो उसे हम उच्चारण कहते हैं, तो इसे इंग्लिश में कहेंगे प्रोनंसिएशन, प्रोनंसिएशन। हाँ, ध्यान रखिएगा, इसका जो उच्चारण है वो आपको बिल्कुल करेक्ट करना है, प्रोनाउंसिएशन गलत होगा, प्रोनंसिएशन बोलना है। अगला जो हमारा वर्ड है वो है उपयोगी। उपयोगी को हम इंग्लिश में कहेंगे यूजफुल, यूजफुल। हमारा वर्ड है वो है शीर्ष या शिखर। इसे इंग्लिश में कहेंगे पिनेकल, पिनेकल। अच्छा वर्ड है, आप यूज़ कर सकते हैं। अगला जो हमारा वर्ड है वो है ग्रहण। जैसे सूर्य ग्रहण होता है, चंद्र ग्रहण होता है, लेकिन मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि ग्रहण को इंग्लिश में क्या कहेंगे। ग्रहण को इंग्लिश में कहते हैं एक्लिप्स, एक्लिप्स। अगर सूर्य ग्रहण है तो आप कहेंगे solar eclipse, solar eclipse. Sun eclipse नहीं कहेंगे, गलत हो जाएगा। और अगर चंद्र ग्रहण है तो हम कहेंगे लूनर एक्लिप्स, मून एक्लिप्स गलत होगा, ध्यान रखिएगा इन दोनों वर्ड्स का। अगला जो हमारा वर्ड है वो है निकालना। किसी को भी निकाल देते हैं तो इसे इंग्लिश में कहेंगे डिसमिस, डिसमिस। तो ये थे आज के कुछ शब्द जिनकी प्रैक्टिस आपको बार-बार करनी है। हो सके तो इनसे आप सेंटेंस बनाइए और कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। और आज का कौन सा ऐसा वर्ड है जो आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा ये भी बताइएगा, और कैसा लगा वीडियो ये ज़रूर बताइएगा। और सारे के सारे जो वीडियो मैंने बनाए हैं टेंस के ऊपर हैं, वॉइसेस के ऊपर है, और भी पूरी ग्रामर के ऊपर मैंने वीडियोस बनाए हैं। चैनल पर जाकर आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। Thank you so much.